अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को KNOWLEDGE 4 INDIAN। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Seven Seas Original Cod Liver Oil capsule के बारे में। इस कैप्सूल के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे लेना है, क्या प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए, सबसे पहले जो है हम प्राइस से शुरुआत करते हैं तो दो सौ नब्बे रुपये में एक बॉटल आती है, जिसके अंदर आपको सौ सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल मिलेंगे। फिर इससे एक बड़ी बॉटल भी आती है जिसमें कि आपको पाँच सौ सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल मिलेंगी, तो ये जो है एक हज़ार एक सौ सात रुपये में आती है। तो देखिए, जो प्राइस जो मैंने आपको बताया है वो आज की प्राइस है, लेकिन समय के अनुसार जो है प्राइस बढ़ती रहती है। अब ये जो Seven Seas Original Cod Liver Oil है ये मेर्क लिमिटेड वालों का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इसको खरीदना कहाँ से, तो देखिए जो भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से आपको ईजिली ये मेडिसिन मिल जाएगी, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो। तो मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से जो है आप घर बैठे बैठे भी इसको मंगा सकते हो। अब हम बात करें इसके इंग्रेडिएंट के बारे में, तो देखिए इसमें है कॉड लीवर ऑयल जो कि 300 हंड्रेड एम जी में रहेगा, या फिर आप बोल सकते हो कि इसमें है Omega 3 fatty acid, जिसमें कि आपको E P A, D H A मिलता है और साथ में जो है आपको Vitamin A और विटामिन डी भी मिलता है। तो देखिए ये जो है कॉड लीवर ऑयल जो है फिश ऑयल आप इसको बोल सकते हो। तो देखिए जो नॉर्मल फिश ऑयल होता है, कॉड लीवर जो ऑयल होता है, इन दोनों में डिफरेंस क्या है थोड़ा सा मैं शॉर्ट में आपको बता देता हूँ। तो देखिए जो नॉर्मल फिश ऑयल होता है ना, वो जो है आपके फिश की बॉडी से तैयार किया जाता है, निकाला जाता है। जैसे कि सैल्मोन फिश आपने नाम सुना होगा, और भी कुछ फिश होती हैं, लेकिन जो कॉड लीवर ऑयल जो है वो कोड नाम की एक फिश होती है, उसके लीवर से ऑयल निकाला जाता है, तो इसलिए इसको बोलते हैं कॉड लीवर ऑयल। तो इन दोनों में ये डिफरेंस है, लेकिन कॉड लीवर ऑयल के ज़्यादा फायदे होते हैं क्योंकि इसमें Vitamin A और विटामिन डी भी मिलता है। लेकिन जो नॉर्मली फिश ऑयल वाली कैप्सूल आप लेते हो ना, तो उसमें आपको Vitamin A और विटामिन डी नहीं मिलेगा, केवल आपको Omega 3 fatty acid ही मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छा होता है cod liver oil normal fish oil के कंपेरिजन में। अब हम फ़ायदे के बारे में बात करते हैं, तो देखिए इसमें जो है एसेंशियल फैटी एसिड मिलते हैं। तो देखिए जैसे कि Omega 3 fatty acid हो गया ना, ये आपकी बॉडी खुद नहीं बनाती है, ये आपको अलग से इसके सप्लीमेंट लेने पड़ते हैं, जैसे कि कैप्सूल या फिर आप फिश वगैरह खाते हैं तो उससे जो है आपको Omega 3 fatty acid मिलता है, लेकिन आपकी बॉडी नहीं बनाती है। तो ये जो है एक एसेंशियल फैटी एसिड में आ जाता है, जो कि आपके immune system के लिए काफ़ी अच्छा है, आपका immune system बूस्ट करता है। इसके अलावा आपके आंखों के लिए, vision के लिए, या फिर आपके टिश्यू के डेवलपमेंट के लिए, इसके अलावा आपकी growth के लिए, या फिर जॉइंट्स के लिए। अब जॉइंट्स के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है ये कॉड लीवर ऑयल। अगर जॉइंट्स में इन्फ्लामेशन है या कोई भी प्रॉब्लम है तो उसमें काफ़ी आराम मिलता है। अब इसके अलावा जो है calcium का absorption भी जो है ये बढ़ाती है कॉड लीवर ऑयल, क्योंकि जो हम calcium वगैरह हमको जो खाने से मिलता है ना, तो उसका जो है एब्जॉर्ब होना भी काफ़ी ज़रूरी है। इससे जो है calcium absorb होगा, जिससे कि आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी, आपके दांत मजबूत होंगे, और आपके हार्ट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है ये कॉड लिवर ऑयल कैप्सूल। इसके अलावा आपके ब्रेन के लिए, बालों के लिए, या फिर आपको गठिया की बीमारी है, अर्थराइटिस है, तो उनको भी कई डॉक्टर बोलते हैं कि भाई आप फिश ऑयल या कॉड लिवर ऑयल लीजिए। तो इधर जो है मेन मेन फ़ायदों के बारे में मैंने बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। देखिए 1 से 2 कैप्सूल आपको एक बार में लेना होता है और आप इसको मैक्सिमम 3 बार तक ले सकते हो। लेकिन इधर मैं बोलना चाहूँगा, अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो 2 कैप्सूल सुबह और 2 कैप्सूल शाम को लीजिए, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। और अगर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम है, ऐसा लगता है प्रॉब्लम ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में आप इसको 3 बार तक ले सकते हैं। और इसको जो है खाना खाने के पहले भी ले सकते हो, खाना खाने के बाद भी ले सकते हो, लेकिन आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। और सिंपल आपको पानी के साथ लेना होता है। अब देखिए मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए वो जो प्रेग्नेंट लेडी है तो इनको नहीं लेना है, और लेना भी है तो डॉक्टर से सलाह करके ही लेना है। अब हम साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए साइड इफेक्ट में जैसे कि आपको नोजे टाइप लगता है, उल्टी टाइप लगता है, या फिर उल्टी होती है, या पेट खराब हो जाता है, या फिर डकार आती हैं, या फिर आपके सीने में जलन होती है, या फिर बैड ब्रीथ, मुंह से बदबू आती है, तो ये सारे इसके साइड इफेक्ट हैं। अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो आप इसको लेना बंद कर सकते हैं और डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आप पहले से ले रहे हैं जिसमें कि Omega 3 fatty acid है, तो देखिए उसके साथ नहीं लेना है, क्योंकि आपको ओवरडोज हो सकता है। हाँ, इसके अलावा आप कोई मल्टीविटामिन वगैरह ले रहे हैं तो वो सब ले सकते हैं। बाकी आपको extra Omega 3 fatty acid लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई कैप्सूल या मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है अगर आप ये लेते हो तो। अब कब तक लेना है तो डिपेंड करता है आपकी प्रॉब्लम पर, क्या प्रॉब्लम है, क्या बीमारी है। हालांकि आप 1 से 3 महीना इसको लेकर देख सकते हैं। अब रिजल्ट के बारे में बात करें तो आप 1 महीना लेके देखिए, 1 महीने बाद ही आपको कुछ फ़ायदा नज़र आने लगेगा। और आप इसको जो है बीच बीच में लेते रहिए। अगर आप बंद भी कर देते हैं ना तो बीच में लेकिन कुछ दिन जरूर लीजिएगा, क्योंकि इससे जो है आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और आपकी बॉडी के या आपके हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है Omega 3 fatty acid. अब इधर मैं कुछ एडवाइस देना चाहूँगा, अगर आप ये Seven Seas Original Cod Liver Oil capsule लेते हो तो आपको अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है और हेल्दी डाइट लीजिए। और देखिए आपको फ़िश जो होती है ना, फ़िश से जो है आपको Omega 3 fatty acid मिलता है। तो अगर आप मछली जो है हफ्ते में एक बार खाते हैं ना, तो मेरे ख्याल से आपको इस कैप्सूल की या इस मेडिसिन की लेने की ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए। अगर आप हफ्ते में एक बार खाते हो तो मेरे ख्याल से आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहेगी। बाकी आप देख सकते हैं आपकी क्या प्रॉब्लम है, क्या बीमारी है। तो दोस्तों मेरा वीडियो इधर ही ख़त्म होता है और काफ़ी कुछ समझ में आ गया होगा इस कॉड लिवर ऑयल कैप्सूल के बारे में। तो अभी कोई डाउट है तो कमेंट द्वारा मुझसे पूछ सकते हो। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए, देखते रहिए आपके अपने चैनल में KNOWLEDGE 4 INDIAN।